बासी खाना हमारे लिए अच्छा है या बुरा है? देखिए, इसको लेकर बहुत सारे लोगों में कंफ्यूजन रहता है कि बासी खाना खाना चाहिए या फिर नहीं खाना चाहिए। कई लोगों में ये MYTH भी है कि बासी खाना खाने से बहुत ज़्यादा कुछ होता नहीं तो हम उसे खा सकते हैं, लेकिन सच्चाई क्या है, आज के इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे। हाय, मेरा नाम है मेघा और आप देख रहे हैं nbt life. सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि बासी खाना होता क्या है। देखिए, कई बार क्या होता है कि हम एक्स्ट्रा खाना बना देते हैं, कई लोग जानबूझकर बनाते हैं ताकि उन्हें ज़्यादा देर तक खाना ना बनाना पड़े और उसको स्टोर करके वो दो तीन दिन तक खा सकते हैं। और कई बार क्या होता है कि हमारी इतनी मेहनत लगी होती है इतना सारा खाना बनाने में और थोड़ा सा खाना बच जाता है तो हम सोचते हैं कि चलो यार ठीक है, इसको स्टोर कर लेते हैं, कल खा लेंगे, परसों खा लेंगे। तो इसी खाने को बासी कहते हैं कि एक बार खाना पक गया तो उसको उसी टाइम ना खा करके एक दो दिन बाद या बहुत लोग बहुत दिनों तक उसको खाते रहते हैं। ये होता है बासी खाना। अब बासी खाना हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है या नहीं है, इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, ऐसे तो बहुत सारे एक्सपर्ट्स कहते हैं कि बासी खाना हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि जितना ज़्यादा ताज़ा फूड्स हम खाएंगे उतना ही हमारे शरीर के लिए वो अच्छा होगा, क्योंकि ताज़ा खाने में आपको बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। हालांकि बासी खाना में वो सारे न्यूट्रिएंट्स जा चुके होते हैं, क्योंकि खाना एक बार ऑलरेडी गर्म होकर पक चुका होता है। हम उसको जब दूसरी बार गर्म करके पकाते हैं या खाने के लिए बैठते हैं तो उसके सारे न्यूट्रिएंट्स है वो ऑलरेडी जा चुके होते हैं, तो उसको खाने से हमारे शरीर में कोई पोषक तत्व तो मिल नहीं रहे हैं, बस हमारा शरीर और भी ज़्यादा लेजी होगा क्योंकि हमके उससे कोई न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलते हैं। इसके अलावा कई बार लोग तीन चार पाँच दिनों का बचा हुआ खाना खा लेते हैं, जो कि बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। इतने दिनों तक बासी खाना तो बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। आप जो भी खा रहे हैं ट्राई करें कि उसको चार पाँच घंटे में ही खाकर खत्म कर दें। इसके साथ ही जो बासी खाना है उसमें बहुत सारे ऐसे बैक्टीरिया जो हैं वो जमा हो जाते हैं जो हमारे हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि बासी खाना जब खराब हो जाता है उसको तब फेंकते हैं। वो बासी खाना जहाँ स्टोर हुआ रहता है, अगर वो आपके फ्रिज में स्टोर है तो वो अपने साथ साथ बाकी जो वहाँ पे स्टोर फूड है ना उनको भी गंदा करता है। तो बासी खाना खाना इसलिए भी हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। इसके साथ ही जब हम बहुत ज़्यादा बासी खाना खाते हैं तो हमें बहुत सारे हेल्थ इश्यूज होने लगते हैं। कई लोगों को पेट में जलन, पेट में इरिटेशन की प्रॉब्लम होने लगती है, पेट में दर्द होने लगता है, कई लोगों को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है, उल्टी होती है, चिड़चिड़ापन महसूस होता है। तो पेट से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम बासी खाना खाने से हो सकती है। और अगर हम नेक्स्ट लेवल जाए तो बहुत सारे मामलों में फूड पॉइजनिंग का बड़ा रीजन है बासी खाना। तो प्लीज़ अवॉइड करें बासी खाना, ये हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। और बहुत सारे ऐसे फूड्स हैं जिनको तो आप पाँच छः घंटे के बाद भी कंज्यूम मत करिए, उसको तुरंत तुरंत उसी टाइम खाकर खत्म कर दीजिए। जैसे अंडे हो गए, मछली हो गया, नॉनवेज हो गया, फ्रूट्स हो गए जो कटे हुए फ्रूट्स होते हैं, इसके अलावा दूध हो गया। तो इस तरह की चीज़ चीज़ें हैं, खास करके सब्जी, चावल और पास्ता टाइप की चीज़ें, इन्हें आप जैसे ही बन रहा है तो ट्राई करिए कि तीन से पाँच घंटे के अंदर खाकर खत्म कर दे, इसे ज़्यादा देर के लिए हम स्टोर ना करें।
हालांकि कई लोगों की बहुत मजबूरी होती है कि हम बासी खाना खा ही लेते हैं या उसको स्टोर कर लेते हैं, तो उनके लिए क्या टिप्स है उसके बारे में भी बताते हैं। बासी खाना खाने के लिए सबसे अच्छी टिप है कि आप उसको जितना अच्छे से स्टोर करके रख सकते हैं। आप उसको कहीं भी खुले में मत रखिए, उसको एक एयर टाइट कंटेनर में पैक करके रखिए ताकि आप उसको कुछ घंटे और एक्स्ट्रा खा सकें। इसके अलावा ट्राई करें कि जो भी बासी खाना आप स्टोर करके रख रहे हैं उसे बहुत ज़्यादा देर तक फ्रिज में ना रखें। पाँच से छः घंटे मैक्सिमम आप उसे उतनी देर तक ही स्टोर रखें, उसके बाद खा लें। तो ये सारे कुछ नुकसानदायी चीज़ें थी बासी खाना खाने से, तो प्लीज़ अवॉइड करें बासी खाना। घर का बना हुआ खाना खाएं, फ्रेश खाएं, तुरंत बना हुआ खाना खाएं और गर्म खाएं। उससे आपको शरीर में न्यूट्रिएंट्स भी मिलेंगे, आप लेजी भी नहीं फील करेंगे, एनर्जेटिक भी फील करेंगे और जो इतनी सारी पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं वो भी नहीं होंगी। और ऐसे ही अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए और nbt life को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।